नमस्कार दोस्तों, मैं कुणाल किशोर Kiran Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। और Rupesh Pathak ji very good morning, बहुत जुड़ चुके हैं आपके, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए, तो हम लोग हम लोग कल क्या पढ़े थे कि यूरोपियन आए, यही ना। तो मैंने या सबने जो भी ने समझा जाना है, हम लोगों ने क्या समझा कि यूरोपियन के आने के कारण, पहली बात ये थी, और दूसरी बात कि यूरोपियन जो सबसे पहले आए थे उनमें पोर्टुगीज़ थे, ठीक है। और पोर्टुगीज़ सबसे पहले आने का कारण क्या हुआ था, तो एक ट्रीटी थी जो 14 कब हुई थी ट्रीटी, 1494, और प्रॉपर उस ट्रीटी को इम्प्लीमेंट किया गया था 1497 में, ठीक है, जिससे अटलांटिक में 1300 माइल का एक आ, मतलब इमेजिनरी लाइन ड्रॉ किया गया और स्पेन चला गया वेस्ट की तरफ और ये चला आया ईस्ट की तरफ, ठीक है, जिससे इनको मौका मिल गया, ठीक है। तो अभी हम लोग, आज हम लोग पोर्टुगीज़ ख़त्म करेंगे, ठीक है। पुर्तगाल में मतलब कौन आए, कौन गवर्नर बने, उसके डिक्लाइन के क्या कारण क्या थे, उनके इम्पैक्ट क्या थे यहाँ पर, ठीक है। और वो छोटी छोटी बातें नहीं कि उनकी वजह से हम लोग काजू मिला हम लोगों को, इस तरह की बातें हम लोग नहीं करेंगे, वो आपके बुक में अवेलेबल है, ठीक है, कि काजू मिला था, पता है वहाँ से आए थे तो हम आ, आलू आया था, ये सब चीज़ें जो हैं हर बुक में उपलब्ध है, ठीक है। तो उसको देख लीजिएगा, बहुत से then है, तो फल फूल वाला तो देख ही लीजिएगा आपको, ठीक है। मेजर डिटेल्स की तरफ हम लोग जाएंगे, तो कुछ फैक्ट के साथ चलते हैं हम लोग। पहले फैक्ट्स में कुछ बच्चे आके मुझसे पूछ रहे हैं कि सर जो आप हिस्ट्री बता रहे हैं कौन से बुक में है, ठीक है, इस तरह की बातें तो लिखी हुई नहीं है डिटेल, तो कुछ तो अनुभव का फ़ायदा होना चाहिए नहीं, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं, फैक्ट के साथ चलते हैं। पहला फैक्ट ये है, पोर्टुगीज पोर्टुगीज जो प्रेजेंस इंडिया यहाँ से यहाँ तक है 1505 से लेके, ठीक है। प्रेजेंस का मतलब हो गया पहली बार जब गवर्नर बने थे वो, ठीक है। आ तो गए थे वो कब, 1498 में, लेकिन 1498 में आने के बाद वास्को दा गामा की जब हम कहानी पढ़ेंगे तो हमें पता चलता है कि जमोरिन जो सुमिद्रिन जो कहा जाता था राजा से उनका कुछ खास बना नहीं था, इस कारण बहुत से लोग आए यहाँ पर 1498 के बाद से। लेकिन जब फर्स्ट गवर्नर बनता है तो माना जाता है कि यहाँ पे उनका एस्टैब्लिशमेंट हो जाता है, इसलिए जो प्रेजेंस उनका माना जाएगा 1505 से लेकर 1961 तक, ठीक है। तो हम लोग 1961 तक की हिस्ट्री तक जाएंगे, क्योंकि पोस्ट इंडिपेंडेंस हम लोगों को पढ़ना है। तो इंडिया आज़ाद होने के बाद वो गोवा क्यों नहीं छोड़ रहे थे, उनके बारे में भी जानेंगे कि गोवा के छोड़ने की प्रॉब्लम क्या थी। जी Vinay ji good morning, Avinash ji good morning.
ठीक है, तो उनके बारे में भी जान लेंगे ताकि हम लोग को फ़ायदा रहे। तो नोट्स जब भी आपसे पूछा जाता है कि पोर्टुगीज, देखिए जनरली इसमें दो तरह के क्वेश्चंस आपको ज़्यादा मिलते हैं, इम्पैक्ट ऑफ पोर्टुगीज या डिक्लाइन ऑफ ये पोर्टुगीज, दो क्वेश्चंस मिलते हैं। तो डिक्लाइन में अगर पूछा जाता है, ठीक है, तो आप जाके वहाँ पे ज़रूर से बताएंगे कि आफ्टर इंडिपेंडेंस क्या होता है, कि यहाँ से कौन कैसी कैसी कॉमन ग्रुप बनाए गए थे इंडिया से उनको भगाने के लिए, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है। तो प्रेजेंस में आपका इनका टेन्योर ये हो गया। अब पोर्टुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो 1628 में बनती है और यह ज़्यादा दिन कंपनी नहीं चली है इसकी, 5 साल तक ही कंपनी रही है, ठीक है, कंपनी के नाम पे कुछ नहीं बना है, तो 5 साल तक। अब कैपिटल में आइएगा तो ये देख लीजिए टेन्योर, पहले कोचिन था 1505 से लेके 1530 तक, और 1530 में नून, नीनो द कुन्हा इसको शिफ्ट कर देता है, गोवा लेके चला जाता है, ठीक है। और 1843 के बाद जो नोआ, नोआ गोवा, मतलब कि एक गोवा का दो हिस्सा में बांटा गया, ओल्ड गोवा और नवा में ही एक हिस्सा है, वहाँ पे ये लोग जाके सिमट के रह गए थे। तो तीन कैपिटल है इनका। पहला कैपिटल कोचिन होता है, ठीक है, जो कि 1505 से लेके 1530, ये जो है 1530 वाला कई बार एग्जाम में आया हुआ है कि नीनू द कुन्हा ने, दो तरीके से आपको याद रखना हो आपको इसमें कि कोचिन से कैपिटल शिफ्ट करने वाले व्यक्ति का नाम क्या है, तो नीनू द कुन्हा जो इनके गवर्नर हुआ करते थे, या कोचिन से गोवा इनकी कैपिटल कब शिफ्ट किए गए, तो उसमें आपको 1530 याद रखना है, ठीक है। तो टेन्योर इनका गोवा का वाला ये हो जाता है ओल्ड गोवा, ठीक है। उसके बाद नोवा गोवा जो है वो ले जाते हैं तो 1843 से लेकर 1961 तक, ठीक है। तो यही बात हिंदी में भी लिखी हुई है, पुर्तगाली की उपस्थिति, ईस्ट इंडिया कंपनी, राजधानी कब से कब तक थी, ठीक है। ये फैक्ट्स मैं बता रहा हूँ, अभी डिटेल की तरफ बाद में चल रहे हैं हम लोग। कुछ और फैक्ट्स हैं, देख लेते हैं इसको, ठीक है। <clears throat> अब वाइसराय की बात करते हैं तो फ्रांसिस्को दे अल्मीडा, ठीक है, पहले इसके जो वाइसराय बनकर आए थे फर्स्ट थे, और इसके लास्ट जो थे, और यही भाई साहब जो थे ड्यूक ऑफ पोर्टो, लास्ट इसके गवर्नर वाइसराय थे। बाद में एक और व्यक्ति की नाम आएगा जो आज़ादी के बाद उपस्थित था यहाँ पर, जो गोवा नहीं दे रहा था इंडियन गवर्नमेंट को, तो बाद में गोवा पर अटैक किया गया, इंडियन आर्मी अटैक की है, तब गोवा से लोग अपना जान बचाकर भागे, ठीक है। लेकिन इसमें इसके बाद जब हम लोग जानेंगे तो थोड़ा सा इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो व्यक्ति है वो सेकेंड गवर्नर है। उसका इम्पैक्ट ऐसा था कि माना जाता है कि उसके मरने के बाद भी उसके कब्र पर लोग जाके, टुम्ब पर जाके लोग दुआ करते थे कि ऐसा व्यक्ति आ जाए, ठीक है।
अल्बुकर्क की मैं बात कर रहा हूँ। अल्बुकर्क की पॉलिसी इतनी फेमस हो गई थी, हिंदू हो, नॉन हिंदू हो, क्रिश्चियन हो या कोई भी हो, वो लोग वहाँ के देवता मानने लगे थे। कुछ ऐसे सिस्टम्स उन्हें पॉलिसीज हटाई थी, कुछ जैसे सती प्रथा, राजा राम मोहन राय का पूर्वज माना जाता है, उनको कहा जाता है कि ancestor of the Raja Ram Mohan Roy. क्यों कहा जाता है? तो उन्होंने गोवा के में जब शिफ्ट किया था, अपने आप को कंट्रोल किया, तो सबसे पहले सती सिस्टम को एराडिकेट करने वाले व्यक्ति थे। तो इस तरह की कुछ ऐसी पॉलिसीज थी, कुछ ऐसे टैक्सेस थे जो उन्होंने हटा दिया कि आम आदमी की वो बहुत ज़्यादा प्रेमी प्रेम करने लगा था उनसे। तो उनकी पॉलिसी की वजह से वो लोग बहुत उनसे लगाव में रहने, तो उनके बारे में भी विशेष जानेंगे। तो सबसे पहले इसके बाद आइएगा गवर्नर जनरल की बात करेंगे हम लोग। तो फर्स्ट गवर्नर जनरल हो जाते हैं आपको अफोंसो डी अल्बुकर्क, ठीक है। और जो लास्ट यही है, यही वो व्यक्ति है जो भागा था, मैनुअल एंटोनियो वासालो ई सिल्वा, ये लास्ट थे। और ये जब देश आज़ाद हो गया 1961 में के बाद, मतलब देश की आज़ादी के बाद 1961 के आसपास में यही वो व्यक्ति था जिसने इनकार कर दिया था कि मैं गोवा नहीं दूंगा भारत को। इसलिए भारत सरकार को अपनी इंडियन आर्मी भेजनी पड़ी थी गोवा से उनको हटाने के लिए, ठीक है। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया कि 1961 के आसपास यही 61 में यही था, ठीक है। और फर्स्ट आपको याद रखना है गवर्नर जनरल के, गवर्नर जनरल और वाइसराय में डिफरेंस समझते हैं ना जी आप लोग?
गवर्नर जनरल
वैसे वैसे थोड़ी डिफरेंस होता है कि गवर्नर जनरल इस समय से इस समय गवर्नर, हाँ, जब को नहीं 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 जब कोई व्यक्ति इसको रिप्रेजेंट करता है, क्या कहते हैं, किंग को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, कंपनी को रिप्रेजेंट करता है, कंपनी को रिप्रेजेंट करेगा तो उसको हम लोग गवर्नर जनरल कहेंगे, ठीक है। और जब कोई व्यक्ति सीधे सीधे पार्लियामेंट या किंग को रिप्रेजेंट करे, कंपनी को रिप्रेजेंट करने वाला गवर्नर जनरल हो जाता है और किंग को या पार्लियामेंट को रिप्रेजेंट करने वाला वाइसराय हो जाता है। इसी कारण से अगर आप ब्रिटिश गवर्नमेंट को पढ़ते हैं <clears throat> तो 1857 से पहले जितने भी थे वो सब गवर्नर जनरल हुआ करते थे। 1857 में जब कंट्रोल आ जाता है किसका, डायरेक्ट क्वीन का, ठीक है, तो वैसी स्थिति में वो क्या हो जाते हैं, वाइसराय हो जाते हैं। वाइसराय का मतलब रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पार्लियामेंट और किंग, और गवर्नर जनरल का मतलब हो जाता है रिप्रेजेंटेटिव ऑफ, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ <clears throat> क्या कहते हैं आपको, कंपनी। क्लियर है? तो भी याद रहे। तो यहाँ पे हम लोगों ने इसीलिए वाइसराय को पढ़ा है, Francisco de Almeida first viceroy हो जाता है, जबकि अल्फ-, अफोंसो डी अल्बुकर्क जो है वो क्या हो जाता है, फर्स्ट गवर्नर जनरल हो जाता है, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़े, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये फैक्ट्स है। अब आइए वास्को दा गामा के बारे में पढ़ते हैं। <clears throat> सामान्य सी बात है, वास्को डी गामा पहला व्यक्ति था जो सी रूट से पहुंचा था यहाँ पर, ठीक है। Vasco da Gama sea route से पहुंचने वाला पहला व्यक्ति हो जाता है, तो इस तरीके से एक नॉर्मल सी बात है। वास्को डी गामा यहाँ पहुंचने के बाद मैं आपको सामान्य सी बात बताता हूँ, <clears throat> कुछ कहानी को हम लोग ऐसे रिपीट करते हैं कि वास्को डी गामा जो है वो व्यक्ति जब वहाँ पहुँचता है, जमोरिन से जब उसकी मुलाकात होती है तो उसकी मुलाकात कुछ अच्छी नहीं रही, ठीक है। मुलाकात अच्छी ना रहने का कारण ये, ये बात अलग थी कि वास्को डी गामा को रिप्रेजेंट, वास्को डी गामा को welcome करने के पर्पज से जमोरिन खुद आया था, लेकिन इनके जो गिफ्ट्स थे, ठीक है, वो गिफ्ट उनको नाराज़ कर देते हैं और राजा नाराज़ हो जाते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो इनकी कोई अच्छ, मतलब अच्छी बात नहीं हुई कि इनका फर्स्ट मीटिंग ही ख़राब हो गया था। इसी कारण अल्वरेज कैबरल को बाद में भेजा गया कि जाइए आप एक मीटिंग कीजिए वहाँ पर। तो दूसरा व्यक्ति जो वहाँ से एक यहाँ पर आए थे वास्को डी गामा के बाद, वो थे पेड्रो अल्वरेज कैबरल, ठीक है। तो वास्को डी गामा के बारे में आपको ये समझ लेना है कि वास्को डी गामा हिंदी में ही देख लें, ट्वेंटी में फोर्टीन नाइन्टी एट को यहाँ पहुँचते हैं, ठीक है, और समुद्र के रास्ता भारत पहुंचने वाला पहला यूरोपीय बन जाता है, ठीक है। अब इसलिए देखिए, एक पूछा जाता है कि इम्पैक्ट, तो इम्पैक्ट में क्या होता है पोर्टुगीज? पोर्टुगीज जब इम्पैक्ट में आए तो यूरोप और इंडिया का कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन, बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन, ये सब शुरू हो जाता है। तो मतलब ये व्यक्ति वास्को डी गामा था यूरोप की तरफ से, जो आप समझ लीजिए कि पूरे यूरोप को भारत से जोड़ने वाला व्यक्ति बन जाता है। क्लियर है? मतलब आपसे अगर पूछा जाए कि पहला व्यक्ति जिसने यूरोप और भारत में सांस्कृतिक आदान प्रदान प्रारंभ करा दिया या किसी बिजनेस व्यापार को, ट्रेड को इंप्रूव करा दिया, तो वो व्यक्ति बन जाता है आपको वास्को द गामा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं थोड़ा। अब जो दूसरे व्यक्ति आए थे उनका नाम था पेड्रो अल्वारेज कैब्रल, ठीक है। ये दूसरे व्यक्ति थे, पहले व्यक्ति आपके वास्को डी गामा हो जाते हैं, सीक्वेंस वाइज देख लीजिएगा, ठीक है। अब इनको क्या, इनके साथ एक कहा जाता है कि एक ये आया था commander of Portuguese nobleman and military commander name Pedro Alvares Cabral. तो ये कौन थे? मिलिट्री कमांडर थे और एक नोबलमैन को उनके साथ भेजा गया था। उसका कारण क्या था भेजने का? क्योंकि वास्को डी गामा और जमोरिन के जमोरिन के बीच में जो ट्रीटी एस्टैब्लिश नहीं हो कर पाई थी और उनके बीच का रिलेशन खराब हो गया था, तो वहाँ के किंग ने कहा कि आप जाइए और जाके एक अच्छा सा मध्यस्थता कीजिए, मेडिएट कीजिए, मेडिटेट कीजिए और मेडिटेट करने के बाद एक बेहतर क्या कीजिए, रिश्ता बनाइए। इसका कारण क्या था? होता क्या है कि जब रिश्ता इनका खराब हो जाता है इनसे, तो जमोरिन उन पर अटैक कर देता है, ठीक है। तो जमोरिन अटैक करता है तो ये लोग भागते हैं वहां से, ठीक है। इसके, इसके बाद भी कहानी है कि इन लोग भी अटैक किए हैं, एल्वरेज कैब्रल ने तो बहुत सारा अटैक किया है, लेकिन जब अटैक होता है तो ये वहाँ से भागते हैं और भागने के समय कुछ लगभग पंद्रह फिशरमैन जो थे आसपास के, उनसे बहुत सारा सामान ये खरीद के लौट आते हैं। और वो जो सामान ये जो यहाँ पर आए थे वास्को डे गामा, यहाँ से सामान किससे खरीदते, राजा से नहीं खरीदते, एक मतलब नहीं था इंटरनेशनल सिस्टम टाइप से बना हो कि जाएंगे वहाँ के राज्य से सामान खरीदेंगे, ऐसा नहीं हुआ था। इन लोगों ने क्या किया था, चूंकि रिश्ता तो करवा हो चुका था इनका, और इस कारण क्या होता है कि ये जो है सामान खरीदते हैं कुछ मछुआरे से, कुछ स्पाइसेज वगैरह खरीद लेते हैं और वो स्पाइसेज बेच के साठ गुना बेनिफिट कमाए थे। ये बात अगर वहाँ के कंटेम्प्रेरी राजा को पता चलती है कि इधर उधर से सामान खरीदने पे साठ गुना बेनिफिट होता है, तो दूसरा रिप्रेजेंटेटिव भेजेगा या नहीं कि भाई जाइए एक बेहतर अरेंजमेंट कीजिए वहाँ पर ताकि हम लोग का बिजनेस बढ़े। क्योंकि मैंने कहा था उन दिनों यूरोप में मॉडर्न हिस्ट्री शुरू हो चुका था, लोग ग्लोबल वे में फैलना चाहते थे, अपने आप को जोड़ना चाहते थे, व्यापार बिजनेस को दूसरे कंट्री से जोड़ने की चाहत थी इनकी। तो मोर एंड लेस इस कारण से मोटो यही था एल्वरेज कैब्रल को भेजने का कि जाइए वहां पर। इस अभियान का उद्देश्य कालीकट में जमोरिन से एक संधि करना था। क्लियर यहाँ पे आ गई बात? एक ट्रीटी साइन करना था कि जाइए आप एक जाके यहाँ पर ट्रीटी साइन कीजिए, किसके साथ है, treaty with Zamorin of Calicut. ठीक है, कैलिकट में कौन सी जगह पे वास्को डी गामा पहुंचे थे? कप्पड़। कहाँ पे है वो? कोझिकोड के नियर कप्पड़ में वो पहुंचे थे। ठीक है, तो उनका मेन मोटो इनको भेजने का यही था कि जमोरिन से वास्को डी गामा का रिश्ता खराब हो चुका है, अब उस रिश्ता को बेहतर करने के लिए दूसरा पोर्टुगीज यहां पर आता है जिसका नाम है आपको पेड्रो अल्वारेज कैब्रल। ठीक है, क्लियर है? अब आते हैं तीसरे व्यक्ति की तरफ। हाँ, एक चीज है इनके बारे में कहा जाता है, आने के बारे बाद इन्होंने क्या क्या किया थोड़ा देख लीजिएगा। कैब्रल कालीकट में कारखाना और एक गोदाम स्थापित करता है सिर्फ नेगोशिएशन करके। इसलिए एक लाइन अगर देखेंगे, thanks to his negotiation skill, उसका नेगोशिएशन। अब राजा किसी व्यक्ति को भेज रहा है कि रिश्ता खराब होने के बाद आप रिश्ता खर, अच्छे करने जाइए, इसका मतलब वह व्यक्ति सही में नेगोशिएशन में स्किल में बहुत साउंड होगा। क्लियर है? और इसी कारण वो आता है और कैलिकट में एक कारखाना खोल देता है उन्हीं से बात करके। ठीक है, जो जन्म, और ये कब हुआ? जब उसको जमोरिन से परमिशन मिला है। Zamorin permission to set up factory and a warehouse in Calicut. एक फैक्ट्री और एक गोदाम खोलने का परमिशन कौन देता है? जैमोरिन देता है। और वही जैमोरिन जिससे कि वास्को डी गामा का रिश्ता खराब था। मतलब कहीं ना कहीं पेड्रो अल्वारेज वास्तव में उसने एक बढ़िया ट्रीटी कर ली, इसके कारण उसको परमिशन मिल गया है। ठीक है, उसके बाद देखिएगा <clears throat> मतलब अब तो देख लीजिए पुर्तगाली कारखाने पर अब देखिए ये जो घटना घटी थी समझ लीजिए, ये घटना ऐसे घटी कि जमोरिन ने तो वहां पे बोल दिया कि आप वहां पे वेयर हाउस खोल लीजिए, आप फैक्ट्री ओपन कर लीजिए, क्लियर है। लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है कि लोकल लोग, ठीक है, लोकल लोग में अरेबियंस भी थे जो कि वहां पे थे, वो तो ऑलरेडी उनको पसंद नहीं करते थे, और कुछ लोकल लोग जैसे वहां के हिंदू हो गए या कुछ वहां पे मुस्लिम अरब्स हो गए, मुस्लिम और हिंदू दोनों मिल जाते हैं और दोनों मिल के क्या करते हैं, उन पर अटैक कर देते हैं। कहाँ पे? जो फैक्ट्री इन्होंने खुलवाया था, पेड्रो अल्वारेज कैब्रल ने जो फैक्ट्री खुलवाया और जो वेयर हाउस खुलवाया उस पर ये अटैक कर देते हैं, जिसका कारण क्या होता है कि लगभग 50 लोग जो पोर्टुगीज थे वो मारे जाते हैं। जो पोर्टुगीज वेयर हाउस और कारखाने में फैक्ट्री में काम कर रहे थे तो वो लगभग 50 लोग मारे जाते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा पेड्रो अल्वारेज एक कमांडर था, मैंने पढ़ाया आप लोगों को बताया ना, मिलिट्री कमांडर था। तो आपको क्या लगता है उसने रिवॉल्ट नहीं किया होगा? तो उसने रिवॉल्ट किया, जिसका नतीजा ये हुआ कि उसने उनके जो 600 सदस्यों को भी मार डाला और अरब के माल को भी जब्त कर लेता है। इसके रिप्लाई में उसने जो 50 लोगों को इन लोगों मारा, उसके रिप्लाई में एवरेज जो कैबरल था उसने वहाँ के 600 लोगों को मारा और उनका जितना अरब का सामान था वो सबको सीज कर लेता है, ठीक है। उसके बाद उसी दौरान चूंकि ये अपना विनिंग में जम, अच्छा एक बात समझ लीजिए, इसका मुख्य कारण पूछा जाता है कि क्यों अटैक करके राजा चुप था। ध्यान से देखेंगे सुनेंगे तो राजा चुप था। जब लोकल अटैक, मान लीजिए कि मैं झारखंड में कहीं बाहर से आकर कंपनी ओपन करता हूं, ठीक है, और मुख्यमंत्री जी से मेरी बहुत अच्छी ट्रीटी हो चुकी है, उन्होंने अलाउ किया मुझे कि आप यहाँ पर अपनी कंपनी रन कर सकते हैं, ठीक है। तो जब लोकल अटैक करेंगे और मैं उनका रिप्लाई करूंगा तो मुख्यमंत्री साहब बोलेंगे कुछ भी, क्योंकि ऑलरेडी उनके साथ मेरी ट्रीटी है, उन्होंने ही अलाउ किया है। और यही घटना घटी थी जमोरिन के साथ। चूंकि एल्वरेज कैब्रल का जो बहुत अच्छा रिश्ता बन चुका था, उनके परमिशन पे उसने वेयर हाउस और फैक्ट्री स्टैब्लिश किया था कैलिकट में, क्लियर है। अब उस पर जब लोकल लोगों ने अटैक किया तो वैसी स्थिति में इसने रिवर्ट किया और जमोरिन शांत रहे। अगर जमोरिन इंटरफेयर कर देते तो वैसी स्थिति में प्रॉब्लम किसको हो जाती, एल्वरेज कैब्रल को, ठीक है। लेकिन ट्रीटी अच्छी थी इनकी ऑलरेडी, तो इसलिए रिप्लाई हुआ और जमोरिन शांत रहे। अरब लोगों से इंस्पायर्ड होकर, अरब ये नहीं चाहते थे ना कि ये पुर्तगाली यूरोप वाले यहाँ के एस्टेब्लिश हो बिजनेस करें, तो उन्होंने क्या किया, उनको चढ़ा दिया, चढ़ाकर और हिंदू और अरब, हिंदू, इसलिए देखिएगा मुस्लिम, अरब मुस्लिम की मैंने बात की है, अरब मुस्लिम ही पसंद नहीं कर रहे थे जो ऑलरेडी लोकलाइट हो चुके थे वो, ठीक है। तो वो जो थे और कुछ हिंदुओं को चढ़ाकर उन लोगों ने उन पर अटैक करा दिया ताकि बिजनेस उनका ना एस्टैब्लिश हो, क्लियर है। लेकिन इन सब इसके सब घटना घटने के बावजूद भी एल्वरेज कैब्रल ने कुन्नूर, जिसको कन्नौर का, और कोचिन में वहां के रूलर से एक ट्रीटी साइन कर लेती है।
ठीक है, वहां पर ट्रीटी साइन हो जाता है और वहां से वो शिफ्ट होके कोचिन की तरफ जाता है और वो बेनिफिशियल रहा है। तो कहीं कहीं भी देखेंगे तो आप जहां पे मैं वास्को डी गामा के टूर को मैं मान रहा हूं कि वो सक्सेसफुल नहीं रहा, वहीं पे मैं क्या कह रहा हूं, एल्वरेज कैब्रल का यहां पर आना सक्सेसफुल साबित होता है, क्योंकि उसने जैमोरिन से भी जो ट्रीटी थी वो भी बेहतर कर लिया, वहां फैक्ट्री भी एस्टैब्लिश कर दिए। तीसरी बात है कि कोचिन और कन्नूर में उन्होंने अपनी अपना भी ट्रीटी साइन करके एक बेहतर बिजनेस को एस्टैब्लिश कर दिया उसने। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब है ये फ्रांसिस्को दे अल्मीडा, ठीक है, पूरा नाम यही है, डोम फ्रांसिस्को दे अल्मीडा। Fifteen twenty fifth of March fifteen O five को कहां पर आते हैं? भारत के पहले वायसराय बन के यहां पर आते हैं, ठीक है, पहले वायसराय बनकर आते हैं, मतलब अभी भी राजा भेज रहा है तभी ना, तभी हम हम लोग वायसराय कह रहे हैं, कंपनी के एस्टैब्लिशमेंट की बात नहीं हुई है यहाँ पर, ठीक है, तो अभी तक वायसराय ही कहा जा रहा है। तो पहले वायसराय बनकर यहाँ पर फ्रांसिस्को दी अल्मीडा आते हैं, ठीक है। फ्रांसिस्को दी अल्मीडा में आपको जो याद रखना है वो है ब्लू वाटर पॉलिसी, ठीक है। ब्लू वाटर पॉलिसी जो है बेसिकली ये था कि इंडियन ओशन जो था ना, अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा तो ये वाला जो पार्ट है और ये ये अरब सागर, ठीक है, ये इंडियन ओशन एंटर कर रहे हैं। इस एरिया में यहां से आप मतलब मुंबई, दमन दीव से लेकर यहां कालीकट, ये वाला जो एरिया था, यहां पर इन्होंने क्या किया था, अपना कंट्रोल बनाना शुरू कर दिया था, ठीक है। कार्टेज the काफिला बाद में आपको मिलेगा इस सिस्टम का रिजल्टेंट। तो ब्लू वाटर पॉलिसी, और इनके बारे में मनाया जाता है कि वो प्यार से ट्रीट कर रहे थे सबको, तो इसलिए माना जाता है कि फ्रांसिस्को दे अल्मीडा जो था पीस माइंड वाला व्यक्ति था, शांति प्रिय व्यक्ति था, और उसकी जो पॉलिसी थी ब्लू वाटर पॉलिसी, जो कि इस एरिया में अपना कंट्रोल, मतलब अपना कंट्रोल मतलब पोर्टुगीज कंट्रोल लाना चाहता था, उसी के पर्पज से आया है। तो जनरली एग्जाम में सीधे यही पूछा जाता है ब्लू वाटर पॉलिसी किसने लॉन्च किया था, ठीक है, तो आप सीधा सीधा ये याद रखेंगे ब्लू वाटर पॉलिसी के बारे में। अगर इन डिटेल पे जाएगा तो वो पूछेगा कार्टेज द काफिला जो सिस्टम था उस सिस्टम के बारे में बताइएगा, ठीक है, तो वो सिस्टम मैं आपको डिटेल कर देता हूँ। चलिए, अब उस समय जो राजा हुआ करते थे वो इंपॉर्टेंट है। जब फ्रांसिस्को डे अल्मीडा यहाँ पर आए वायसराय, तो किंग नहीं भेजा होगा ना, तो किंग जो भेजते उनका नाम था डोम मैनुअल फर्स्ट, ठीक है, और इनको जिम्मेदारी दी गई थी अल्मीडा साहब को कि आपको जाके किसको मैनेज करके रखना है, जमोरिन को मैनेज करके रखना है, क्योंकि खेल तो जम सी रूट वही था, अगर आपके दरवाजे पे ही आपके प्रॉब्लम हो तो घर में कैसे प्रवेश करेंगे आप, क्वाइट ऑब्वियस है। तो चूंकि वास्को डी गामा द्वारा जो सिस्टम खराब किया हुआ था वो सिस्टम को अपग्रेड कर दिया एल्वारेज कैब्रल ने। अब उसको मतलब मैनेज करके रखना, पहले जो भेजा गया एल्वारेज कैब्रल को, उसको कहा गया कि आप जाइए वहां पर ट्रीटी साइन कीजिए, किसके साथ, जमोरिन के साथ। अब जो फ्रांसिस्को द अल्मीडा को भेजा जा रहा है उसको कहा जा रहा है कि आप जाके अब उस ट्रीटी को मैनेज कीजिए, मतलब जमोरिन को जाके आपको मैनेज करना है। तो main motto of sending Francisco de Almeida was to just manage the treaty with Zamorin, that was the Calicut king. ठीक है, समझ में आ रही है बात? यही उसका मेन मोटो था और कुछ नहीं। अब ये जब पहुंचते हैं, ठीक है, अब यहां पे देखिएगा पहुंचने पे एक यहां पर थोड़ा सा एंजीवा द्वीप, मतलब एंजीवा आइलैंड, ठीक है, 13 सितंबर को वो पहुंचते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है कि पहुंचने 13 सितंबर को पहुंच के उन्होंने जो निर्माण शुरू किया था वो यहाँ पे देख लीजिएगा, फोर्ट एंजदीवा, फोर्ट एंजदीवा मतलब बेहतर ट्रीटी हो रही है। तब पहुंचकर इन्होंने क्या किया, वहां पर किला, फोर्ट का मतलब किला बनाना शुरू कर दिया है, ठीक है। ही then reached Kannur, वही कन्नूर जगह पहुंचते हैं और वहां पहुंचकर उन्होंने कन्नूर में सेंट एंजेलो किला, सेंट एंजेलो फोर्ट, तो दो फोर्ट का नाम आपको याद रखना है जो कि इनसे रिलेटेड हो गया, किससे, फ्रांसिस्को द अल्मीडा से। फ्रांसिस्को द अल्मीडा से रिलेटेड दो फोर्ट हो जाता है। एक फोर्ट जो है आपको याद रखना है कि उन्होंने फोर्ट एंजदीवा कंस्ट्रक्ट किया था और दूसरा फोर्ट जो था सेंट एंजेलो, एंजेलो फोर्ट किला। ये दो फोर्ट उन्होंने निर्माण कराया। इसका मतलब ये हो जाता है कि इनको जिस उद्देश्य से भेजा जा रहा है या भेजा गया है वो सक्सेस है। मतलब अगर वहां पे जा रहे हैं और किसी भी राज्य में जाके आपको राजा परमिशन नहीं देगा तो आप किला बनाने में सक्षम नहीं हो सकते हैं, क्लियर सी बात है। तो ये उनकी जो एबिलिटी ऑफ बिल्डिंग फोर्ट जो आता है वो इस बेसिस पर आया कि उन्होंने जो ट्रीटी को मैनेज करने के लिए भेजा गया था उस ट्रीटी को मैनेज करने में ये सक्सीड हो जाते हैं, सफलता इनको मिलती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उर्मिला कुमारी जी गुड मॉर्निंग, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये बात क्लियर हो जाती है कि इनके दो चीजें जोड़ लेना है आपको फ्रांसिस्को द अल्मीडा में। इनका नाम आप लोग कम सुनते होंगे, लॉरेंसो द अल्मीडा, ये फ्रांसिस्को द अल्मीडा के बेटे था, ये भी आए हुए थे, ठीक है। इन्होंने भी बहुत सारे काम किए हैं, ठीक है, लेकिन इनकी मौत हो जाती है। इसको थोड़ा सा यूट्यूब वाले बच्चे को हिंदी में उपलब्ध करा देता हूं, आप लोग इंग्लिश वाला तो PDF है ही, ठीक है, देख लीजिएगा। 1505 में लॉरेंको, जो इनके पिता का नाम क्या था, फ्रांसिस्को दे अल्मीडा, ये एंटर करते हैं और उनका क्या था कि सिलोन मतलब श्रीलंका, सिलोन का मतलब यहाँ पे श्रीलंका से है, इंग्लिश में सी वाई सी जो शुरू करते हैं सिलोन, ठीक है, श्रीलंका अब का में एक पुर्तगाली बस्ती स्थापित करना था। कहाँ पर? श्रीलंका में। अब थोड़ा देख लीजिएगा, यहाँ पे अगर आते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे एंटर कर रहे हैं इस एरिया से। अब वो कह रहे हैं कि आप श्रीलंका जाओ, यानी फ्रांसिस्को द अल्मीडा का बेटा क्या कहते हैं आपको, लोरेंको डी अल्मीडा फर्स्ट व्यक्ति था जो श्रीलंका में आपको फैक्ट्री स्टैब्लिश करने गया था, ठीक है, और कॉलोनी स्टैब्लिश करने गया था, सॉरी टू से कॉलोनी स्टैब्लिश करने गया था। और कॉलोनी स्टैब्लिश करने में वो ऑर्डर किसने दिया था उसको? उसके फादर फ्रांसिस्को द अल्मीडा में, जो कंटेम्प्रेरी वायसराय हुआ करते थे, ठीक है। अब आइए इधर कालीकट में जब राजा जमोरिन ने पुर्तगालियों को चुनौती देने के लिए 200 जहाजों का बेड़ा बुलवाया, जब ये फ्लरिश करने लगते हैं, आगे बढ़ने लगते हैं, तो जमोरिन को ये बात अच्छी नहीं लगी, ठीक है। तो उसने क्या किया, अरब के कुछ लोगों का मदद लेना शुरू किया और उस मदद में उसको लगभग 200 फ्लीट्स आते हैं और लाके उस पर अटैक करने। मोटो क्या था? तो पोर्टुगीज पर अटैक करना था, ठीक है। पहले मोटो में जब देखेंगे आपको, आपने देखा अल्वारेस कैब्रल के समय ये शांत रहते हैं जब अटैक होता है, लेकिन अब क्या है, अब ये अटैक करने के मोटो से ये इस पे पुर्तगाली पे अटैक करने का इनका मोटो बन जाता है। लोरेंको ने कन्नूर बंदरगाह में प्रवेश द्वार पर जमोरिन के बेड़े को रोक दिया। यही इसकी कहानी है, इसीलिए आपको पढ़ना है। जैसे ही वो 200 जहाज फ्लीट जो यहाँ पर आते हैं इनके अटैक करने के लिए, तो एंट्री पर ही रोकने वाले व्यक्ति का नाम था लोरेंको de Almeida, ठीक है। और इसी को कहते हैं वॉर ऑफ कन्नौर। ये इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है 1506। तो वॉर ऑफ कन्नौर सुना था नाम इसका, ठीक है, वॉर ऑफ कन्नौर या कन्नूर जो भी कहेंगे, 1506 में किसके बीच में लड़ा है? तो लोरेंको डी अल्मीडा और जैमोरिन के बीच में लड़ा गया, एक तरीके से आप कह सकते हैं। और उसमें 200 जहाजी बेड़ा मिला था, इनको फ्लीट मिला था और वो उधर से आया था। तो एंट्री पॉइंट पर रोक देते हैं और कहते हैं इसमें उनकी जीत हुई थी, लोरेंको को बड़े पैमाने पर जीत में, और इनको बहुत बड़ी हार मिली थी। और देखिए एक इंपैक्ट में हम लोग पढ़ते हैं कि नेवल आर्मी, नेवल कमांडिंग तरीका, नेवल से लड़ने का तरीका भारत को पता किससे चला है? तो पुर्तगालियों से। इंपैक्ट में अगर हम देखते हैं तो यानी वे वेल स्किल्ड थे नेवल में, ठीक है। और आ, ये लोग जहाजी बेड़ा बाहर से मंगवा के लड़ रहे हैं और ये ऑलरेडी यहाँ एग्जिस्ट कर रहे हैं और यहाँ के इन्वायरमेंट, यहाँ का वे ऑफ वॉर सब कुछ जान चुके हैं वो, ठीक है।
तो स्वाभाविक है जब बाहर से आप एंटर कर रहे हैं, जो पहले से यहाँ पर रह रहा है और वेल स्किल्ड है नेवल में वो, तो क्वाइट ऑब्वियस वो आपको हराएगा। तो इसी कारण से जैमोरिन के जो आपके 200 फ्लीट्स थे वो इजीली डिफीट हो जाते हैं लैरेंको डी अल्मीडा के द्वारा, जो कि फ्रांसिस्को डी अल्मीडा का बेटा हुआ करता था। और उस वॉर को हम लोगों ने वॉर ऑफ कन्नौर का नाम दिया है, ठीक है, जो कि 1506 में लड़ा गया था। क्लियर है? अब यहां पर ये लोग क्या कहते हैं, जो अरबियंस थे वो इजिप्ट से मदद लेना शुरू कर देते हैं, ठीक है। जब ये हार हो जाती है तो इजिप्ट से मदद लेना शुरू करते हैं और उन्होंने एक व्यक्ति को बुलाया था, आमिर हुसैन। आमिर हुसैन जो अल कुर्दी का कमान के तहत एक बेड़ा भेजा गया, ठीक है। क्यों भेजा गया? तो कन्नूर के वॉर में ये हार चुके थे अरब्स वाले, जब हार जाते, चूंकि अरब से ही मदद लेके जमोरिन बुलाया हुआ था, तो जब ये इनकी हार हो जाती है तब ये फिर इजिप्ट से, मिस्र से मदद लेते हैं और वहां से जहाजी भेड़ा भेजा जाता है। कहते हैं कि लैरेंको डी अल्मीडा के नेतृत्व में फिर से यहाँ पर युद्ध शुरू हो जाता है, ठीक है। और इसी वॉर को चोलो की लड़ाई कहते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं बैटल ऑफ चौल। तो दो वॉर में पार्टिसिपेट हो जाते हैं लैरेंको डी अल्मीडा, ठीक है। एक पहला वॉर ऑफ कन्नौर जो कि 1506 में होता है और दूसरा 1508 में होता है जो कि बैटल ऑफ चौल कहते हैं। और इसमें इजिप्ट के तरफ से अमीर हुसैन पार्टिसिपेट करता है। अमीर हुसैन अल-कुर्दी, अल-कुर्दी कमा भेजने वाला वहां इजिप्ट का जो था कौन था? आमिर हुसैन था। और यहाँ पे अल-कुर्दी आता है और उनकी कमांड में लड़ाई होती है और यहाँ पे इनकी हार हो जाती है। किसकी? लॉरेंको डी अल्मीडा की हार होती है, ठीक है। और कहते हैं कि इसमें वो मारे भी जाते हैं। अब लैरेंको डी अल्मीडा को आप एब्रिविएट करते हैं तो आपको दो बातें आपको याद रखना है, दो वॉर तो एटलीस्ट याद रखेंगे आपको। 1506 में वॉर ऑफ कैनौर होता है जो कि लैरेंको डी अल्मीडा के बीच में लड़ा गया था और जैमरिन जो अरब वास, अरब के तरफ से 200 फ्लीट लेकर आया था उनके साथ लड़ा गया था और इसमें लैरेंको जीत जाते हैं। फिर इस जीत, जब ये जीत जाते हैं और जैमरिन हार जाते हैं तो उस डिफीट का रिवेंज पर्पस था, जिस कारण इन लोगों ने क्या किया, इजिप्ट से मदद लिया। तो इजिप्ट के जो आमिर हुसैन थे उन्होंने अल-कुर्दी को कमान देकर भेजा कि आप जाइए, और वहां पर वॉर होता है मार्च 1508 में, और उस वॉर का नाम था बैटल ऑफ चौल, चौल, चोलों का युद्ध कहते हैं इसको, ठीक है। और इस युद्ध में इनकी हार हो जाती है और कहते हैं कि लैरेंको डी अल्मीडा जो भी इसमें मारे भी जाते हैं। तो यहाँ पे लैरेंको डी अल्मीडा से रिलेटेड पॉइंट्स खत्म होते हैं। क्लियर है?
अब आइए अल्फांसो दे अल्बुकर्क, ठीक है, इसको भी हिंदी की तरफ ले जाते हैं। 1509 में एंट्री होती है इनकी, ठीक है। अल्बुकर्क को भारत में पुर्तगाल में संपत्ति दूसरे गवर्नर के रूप में चुना गया था। उन्होंने जमोरिन से कालीकट पर कब्जा करने के लिए मार्शल फर्नाओ कांटिनो की कमान में एक बेड़ा भेजा। अब देखिए यहां पे समझने वाली बात क्या है। <clears throat> जब दूसरा, यहां पर दूसरा वाइसराय की मैं बात कर रहा हूं, उनका टेन्योर खत्म हो जाता है फ्रांसिस्को डे अल्मीडा का, तो अल्बुकर्क की एंट्री होती है। अल्बुकर्क ने सबसे पहला काम क्या किया, क्योंकि वो सिचुएशन देख रहा था, दो वॉर ऑलरेडी हो चुके थे 1506 और 1508 में दो वॉर हो चुका था। एक वॉर में उनकी जीत हुई थी तो दूसरे वॉर में हार हो गई थी, और जब हार हो जाती है तो स्वाभाविक है कि इनको जमोरिन से कैसे भी करके या तो ट्रीटी करे या वॉर करे, वहां पे आपको कंट्रोल करना होगा। रीजन क्या था, Calicut was the entering point. Calicut पे तो कंट्रोल चाहिए जी आपको, चाहे ना चाहे, ठीक है, क्लियर बात है ना। तो दूसरा मोटो इनको यही भेजा गया कि आप जाइए कि वहां पर कब्जा कीजिए, ठीक है। इसके इसी कारण उन्होंने एक फ्लीट भेजा जिसमें मार्शल फर्नाओ कांटिनो कंट्रोल में थे। भेजा किसने है, तो अल्फांसो अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने भेजा है, ठीक है। और क्या कहते हैं, और उसको कमांडर कौन था उसका, तो मार्शल फर्नाओ कार्टिनो, ठीक है। ये जो थे, थोड़ा सा नाम टफ होता है, पोर्टुगीज नेम है, लेकिन फैमिलियर हो जाएंगे लिखते लिखते आप, ठीक है। ऐसे भी मैंने हमेशा कहा है कि कमीशन का एग्जाम याद करने से नहीं, लिखने से पास होते हैं। तो जितनी बार आप जितना राइटिंग स्क्रिप्ट जितना भी लिखेंगे आप, जितना डिस्क्रिप्टिव लिखते चलते हैं, वो नाम अपने आप आप फैमिलियर हो जाइएगा, ठीक है। इनिशियली जब हम नाम सुनते हैं तो लगता है कि अजीब, ठीक है। इनिशियली तो आप <clears throat> देश के कवि लोग का भी नाम सुन लीजिए तो आपको अजीब लगेगा, ठीक है, लेकिन उसके साथ आप फैमिलियर हो जाते हैं, स्वाभाविक सी बात है, ठीक है। और जनरली क्या होता है ना कि हम लोग जिन नाम से, अब हम लोग किस नाम से, अब जो है हम लोग नाम सुन रहे हैं क्या आपका दिव्या, और मैं बात कर अल्फांसो द अल्बुकर्क, तो थोड़ा सा ऑकवर्ड लगेगा, ठीक है। अब वैसे ही जब अल्फांसो द अल्बुकर्क को मैं बताऊं सृष्टि, तो उनको थोड़ा सा ऑकवर्ड लगेगा ये कैसा नाम है, ठीक है, समझ में आ रही बात ना। तो थोड़ा सा मतलब चूंकि आप समझ लीजिए ये एक तरह का कल्चरल गैप है या उस कंट्री का गैप है जिसका नाम से हम लोग थोड़ा सा, अब चूंकि एग्जामिनेशन पर्पज से बहुत इंपॉर्टेंट है तो आपको नाम से फैमिलियर होना ही होगा, ठीक है। तो अब देख लीजिए, तो जमरिन के बाद में अब वो पहुंचता है और उसने सबसे पहले क्या किया, जमरिन का महल बाद में नष्ट कर दिया गया और कालीकट शहर में आग लगा दी गई।
फ्रांसिस्को दे अल्मीडा पहुंचता है। और दूस लेकिन ये देखिए, आपको मैंने कहा कि ये जो अल्बुकर्क है ये बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति है, और शुरुआत में कैसे कर रहा हूं, और माना बाद में यह भी जाता है कि इसकी कुछ पॉलिसी के कारण डिक्लाइन भी हो गया। अल्बुकर्क की कुछ ऐसी पॉलिसी थी, ठीक है, जिसके कारण एक तरीके से आप जैसे आजकल सेरोगेसी चाइल्ड की बात होती है ना जी, गर्भ, तो वो एक तरीके से इनडायरेक्टली सेरोगेसी की ही बात कर रहा था कि बच्चे लेकर आए, हम लोग अपनी पॉपुलेशन बढ़ाएं। क्योंकि डिक्लाइन में एक कारण यह भी बताया जाता है कि population of Portuguese was very less in India, बहुत कम था। तो ये बात अल्बुकर्क को पता था, क्योंकि Albuquerque considered to be the real founder of the Portuguese in India. Albuquerque को वास्तविक जो निर्माण करता, जो वास्तविक संस्थापक कहा जाता है, वो यही है। तो वास्तविक संस्थापक का मतलब क्या होता है? जो कि real formation with rules and regulation carry on करता है, उसी को हम लोग रियल फाउंडर कहते हैं। तो रियल फाउंडर के तौर पे इसको रखा जाता है। तो इसकी पॉलिसीज के जो नेगेटिव फेज हैं पहले मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, कि ये पहुंचता है कैलिकट में जो जमोरिन किंग से जिससे ट्रीटी करनी थी उसी के आ, आ, क्या कहते हैं पैलेस को डिस्ट्रॉय कर देता है, और फिर क्या करता है, कैलिकट में आग लगा देता है। इसी दौरान इसकी एक एक बेहतरीन घटना क्या कर दी कि बीजापुर का जो रूलर हुआ करता था यूसुफ आदिल शाह, ठीक है, इसने 1510 में 1510 में क्या किया, उस गोवा उसके कब्जा में था, उसको छीन लेता है। समझ में आ रही है बात ना? गोवा छीन लेता है और अपने आप को पोर्टुगीज को पूरी तरह से शिफ्ट करा देता है गोवा में। और कहते हैं तब से लेके 1961 तक गोवा ही रहा। वो पुरानी गोवा हो जाए, नई गोवा, नवा गोवा हो जाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन रहा वो गोवा में ही है, ठीक है। अब देखिए अल्बुकर्क जब ये जब जब जमोरिन की सेना ने जवाबी कार्रवाई की तो अल्बुकर्क ने 1513 में जमोरिन के साथ एक ट्रीटी साइन कर ली। 1510 में एक घटना घट चुकी है कि उसने गोवा में अपने आप को कब्जा शिफ्ट करा दिया है, ठीक है, लेकिन इसमें अब जमोरिन अब रिप्लाई कर रहा है, तो इसने एक बेहतरीन कदम उठाया और उठाकर एक ट्रीटी कर लिया, ठीक है। और इस दौरान मैंने क्या कहा था, इसी बीच ये इस बीच में आप 1510 रख लीजिएगा श्योर, अगर डेट नहीं है तो, ठीक है। अल्बुकर्क बीजापुर के सुल्तानों को हराने में कामयाब रहा और वेलाह गोवा, जिसको हम लोग पुराना गोवा कहते हैं, में एक प्रमुख पुर्तगाली बस्ती की स्थापना कर दी। यह सबसे बड़ा स्टेप इसका माना जाता है कि इधर वॉर चल रहा है 1509 से लेकर 1513 के बीच में देखिए तो कैलिकट में आपका एक एक तरीके से वॉर है किसके बीच में, तो पोर्टुगीज और जमोरिन के बीच में, ठीक है। तो अल्बुकर्क एक अपनी मतलब इसको कह सकते हैं दूरदर्शिता, ठीक है, दूरदर्शिता कैसे कह सकते हैं कि अब वो देख रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट प्रॉब्लम होगा कैलिकट में, ठीक है। तो इस दौरान 1510 में जो यूसुफ आदिल शाह से जो बीजापुर में वहां के जितने भी सुल्तान थे, सुल्तानों का हेड हुआ करता था यूसुफ आदिल शाह, या आप ऐसे समझ लीजिए कि यूसुफ आदिल शाह के हाथ में ही गोवा था, उससे वो छीन लेता है हराकर, ठीक है, हराकर छीन लेता है और वहां पर एक कॉलोनी एस्टैब्लिश कर देता है, क्या कहते हैं, पोर्टुगीज कॉलोनी एस्टैब्लिश कर देता है। और जब देखता है कि जमोरिन जो है वो रिवर्ट बैक करने लगा है, अटैक करने लगा है वापस से, तो उसने सोचा कि इस लड़ाई से बेहतर, चूंकि देखिए उनका दो मोटो था, हमेशा से याद रखिएगा, एक पहला मोटो बिजनेस करना और दूसरा मोटो था उनका रिलीजन को स्प्रेड करना। कि पोर्टुगीज के टोटल जो यही था कि व्यापार करना है और अपने धर्म का प्रसार करना है, यही दो मोटो लेकर वहां पर आए थे। और दोनों मोटो में आप देखिएगा तो वॉर कहीं से भी सुटेबल नहीं बैठता है। समझ में आ रही बात ना? हाँ, कभी कभार चूंकि स्थापित करना है अपने आप को तो हमेशा आप किसी के लिए स्लेव बन के व्यापार नहीं करेंगे, टैक्सेस प्रॉब्लम होंगे, बहुत सी चीजें होंगी। तो इसने क्या किया, अटैक तो किया, लेकिन उनका जो एक्चुअल मोटो था उसको फुलफिल करने में कहीं भी वॉर नहीं आता है, तो ट्रीटी ही सबसे बड़ी चीज होती है, ठीक है। तो जब इसने देखा कि रिवेंज के फॉर्म में जैमोरिन जो है वापस अटैक करने लगा है, तो उसने बेहतर समझा और 1513 में अल्बुकर्क ने क्या किया, जमोरिन से एक ट्रीटी साइन कर लिया। ठीक है, आगे बढ़े हम लोग, यही है अल्बुकर्क साहब, सेकेंड पोर्टुगीज गवर्नर। तो पिक्चर में लग रहा है कार्टूनिस्ट टाइप से हो गया ना, पतला पैर मोटा ये, लेकिन कपड़े ऐसे ही पहनते थे लोग, ऊपर में इतना चौड़ा कपड़ा पहनते थे ना, ये पोर्टुगीज स्टाइल जो होता है कि आप सच में देखते तो आपको लगता कि ये ऐसे ही दिख रहे हैं, ठीक है। और ये रविंद्रनाथ टैगोर के रिश्तेदार हुआ करते थे शायद, आप अगर ध्यान से देखें, ठीक है, देख रहे हैं, पहले ऐसे रखते थे लोग बियर्ड, आजकल तो चला हुआ है दूसरे स्टाइल का, पहले का स्टाइल थोड़ा बियर्ड का अलग हुआ करता था। चलिए, तो ये तस्वीर दिखा दिया गया सिर्फ आपको कि पता चले कि हम लोग किनके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। अब आइए, अब ये जितनी घटनाएं थी, अब स्वाभाविक सी बात है कि अब थोड़ा डिफरेंट करना होगा, अब बेहतर अचीवमेंट की तरफ जाना होगा, क्योंकि वॉर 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 मैंने कहा कि उसके मोटो को कहीं भी फुलफिल नहीं कर रहा था। तो उन्होंने सोचा to better achieve Albuquerque resorted the medieval, हाँ ये जो एक प्रक्रिया है एबेरियन प्रोसीजर, ये सबसे बड़ा प्रोसेस है, ये आपको याद रखना है। इबेरियन प्रक्रिया, इबेरियन प्रोसेस, इबेरियन प्रोसेस लाने वाला व्यक्ति था वो अल्बुकर्क था। यही वो पॉलिसी थी जिसके कारण एकाएक अल्बुकर्क जो है जनरल पीपल में देवता हो गया वो, ठीक है। अब वो कैसे, तो देख लीजिएगा, People of different religious communities were allowed to live by their laws under the representative of their respective communities.
ये कहीं ना कहीं सेकुलर वे को अडॉप्ट कर लिया इसने, ठीक है। अगर सेकुलरिज्म की बात हम करते हैं और मिडेवल History की तरफ जाते हैं तो हम लोग को बहुत बड़ा एग्जाम्पल मिलता है अकबर, ठीक है। दीन इलाही रिलीजन अडॉप्ट कर, ए, मतलब लॉन्च करने का मोटो ही उसका यही था। अब जब आप अपने देश में रहते हैं और मान लीजिए कि जो रूलिंग पार्टी है उसका रिलीजन अलग है और आपका रिलीजन अलग है, तो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत इनसिक्योरिटी फील होती है, ठीक है। लेकिन जब रूलिंग पार्टी कहता है कि भाई आप आराम से रहें, मैं आपके सपोर्ट में खड़ा हूं और मेरा एक रिप्रेजेंटेटिव रहेगा जो आपके प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेगा, आपको कितना बेहतर साउंड करने वाला है, ठीक है। अगर आप कहीं पे माइनॉरिटीज में हैं और मेजॉरिटी आपको सपोर्ट करती है आगे बढ़ने में, तो कहीं ना कहीं प्रेम बढ़ना शुरू हो जाता है। क्वाइट ऑब्वियस है जी जी रुपेश। तो वैसी स्थिति में जब इसका आप देखते हैं कि इसकी प्रोसेस में इबेरियन जो प्रोसेस आता है उसमें सबसे पहला काम इसने यही किया कि आज जितने भी लोग रिलीजियस लोग हैं वो मेरे रिप्रेजेंटेशन में अपना बिना किसी धर्म का बदलाव किए हुए आप रह सकते हैं। फिर मैं इसको अकबर से जोड़ देता हूं। अकबर का विवाह होता है जोधाबाई से, और जोधाबाई को धर्म परिवर्तित करने के लिए नहीं कहा गया, ठीक है। इससे राजपूत समाज जो तो सपोर्ट में उतर गया अकबर के। इन्होंने भी मैट्रिमोनियल पॉलिसी ही अपनाई थी। अगर आप देखेंगे तो बिंबिसार जिसने मैट्रिमोनियल पॉलिसी अपनाई अपने एक्सपेंशन के पर्पस से राज्य को बढ़ाने के लिए, ठीक है, विवाह कर करके, उसी तरीके से अकबर को भी कहीं ना कहीं साउंड करता है कि मैट्रिमोनियल पॉलिसी। जब वो देखे कि राजपूतों को डिफीट करना बहुत मुश्किल होगा तो उन्होंने विवाह की प्रथा शुरू कर दी और फिर अपने सेकुलर टर्म्स को कैरी ऑन किया। इन्होंने जबरदस्ती नहीं किया कि आप रिलीजन की बात ही नहीं की रिलीजन को चेंज करने के लिए। तो कहीं ना कहीं एक बेहतर शासक का तरीका इनको दिखाई दे रहा था और ये इबेरियन प्रोसेस में ये खुलेआम हो गया कि भैया आप जो है आप अपना धर्म कैरी ऑन कीजिए, मेरा रिप्रेजेंटेटिव रहेगा। इससे सभी समुदाय जितने भी कम्युनिटीज इससे जुड़ जाते हैं, ठीक है। हालांकि अच्छा दूसरी बात है कि सती प्रथा, ये सती प्रथा को एक्सेप्शन में क्यों रखा गया? क्योंकि हिंदू लॉ जो बना है उसमें सती प्रथा पहले से ट्रेंड में था, ठीक है, पहले से ही ट्रेंड, ट्रेंड में है, ठीक है। सती प्रथा का प्रूफ सबसे पहले किस इंस्क्रिप्शन से मिलता है? ऐहोल, ठीक है, मतलब बहुत पुराने जमाने से सती प्रथा जो है एंटर कर चुका था। अब चूंकि अच्छा बहुत से ऐसे ट्रेंड हैं जो वास्तव में लोग फॉलो कर रहे हैं लेकिन वो गलत है, लेकिन लोगों का मानना है कि चल रहा है तो चलने दीजिए, समझ में आ रही है बात ना। तो इन्होंने जो एबेरियन प्रोसेस में लाया था उसमें कहा था कि आप जितना भी अपना रूल रेगुलेशन आप कैरी ऑन कीजिए, इसलिए मैंने कहा कि एक्सेप्शन हो जाता सती सिस्टम। सती सिस्टम को इन्होंने रिवोक कर दिया, बोला कि नहीं भैया sati system is not appropriate, ठीक है। तो जो इंटेलेक्चुअल सोसाइटी थी, जो रिलीजन को प्रॉपर समझ रही थी, वो भी सपोर्ट में आ गए कि हाँ भैया ये रिलीजन को एक्सेप्ट भी कर रहा है, रिलीजन को कैरी ऑन भी कर रहा है, रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रख रहा है, लेकिन जो ऑर्थोडॉक्स रूल्स हैं उसके, उसको ये सपोर्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। अब सती सिस्टम में जरा देखिए, अगर आप सती सिस्टम जब रोके होंगे तो विडोज का सपोर्ट मिलना शुरू हो जा रहा है आपको, वो महिलाओं का सपोर्ट मिलना शुरू हो जाएगा। तो इस देखिए फेम होने का एक नया तरीका है, ठीक है। इसीलिए याद रखिएगा, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है कि राजा राम मोहन का एंसेस्टर या पूर्वज, या आप कह सकते हैं कि राजा राम मोहन राय के पूर्वज के रूप में किसको जाना जाता है, तो अल्बुकर्क को, क्योंकि सती सिस्टम उसने भारत में सबसे पहले इसी ने इधर पे हटाना शुरू किया था, ठीक है। तो अच्छा, इसके बाद और देखिएगा, जब ये एंटर करता है वहां पर, क्या कहते हैं आप, गोवा में, तो गोवा में कुछ टैक्स इंप्लाई कर रखे थे किसने, यूसुफ आदिल शाह, जो बीजापुर का सुल्तान हुआ करता था, उसने उस टैक्स को भी हटा दिया। जब अच्छा, अब देखिए, जैसे आप जजिया टैक्स के बारे में सुनते हैं, जजिया टैक्स जब भी हटता था तो लोकल लोगों को ज्यादा बेहतर लगता था, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि जैसे ये टैक्सेस को हटाना शुरू कर देता है, ठीक है, तो उससे और लोकल लोगों के बीच में ये फेमस होना शुरू कर जाता है। देखिए, बीजा certain taxes due to the Adil Shah of Bijapur were also abolished. Hindi में बीजापुर का आदिल शाह को, अच्छा इसमें आदिल शाह ने पूरा नाम रखिएगा, यूसुफ आदिल शाह। एग्जाम में तीन चार बार अलग अलग नाम के साथ आदिल शाह जोड़ के पूछे हुए हैं, तो प्रॉपर यूसुफ आदिल शाह। और बीपीएससी के तो में जो पूछे हुए था, मैं 67 या 66 की बात कर रहा हूं, उसमें चारों ऑप्शन में आदिल शाह था, ठीक है। तो प्रॉपर यूसुफ आदिल शाह के साथ जाएंगे आप, ठीक है। तो आदिल शाह के कुछ टैक्सेस थे, उसको उसने हटा दिया। जो मूल निवासी महिलाएं थी, जो नेटिव महिलाएं थी, पहली बार कानूनी तौर पर संपत्ति के अधिकार की अनुमति दे दी गई। आप जरा देखिए, अभी भी बहुत सी विवाद का स्तर बना हुआ है, क्या घर की महिलाएं संपत्ति में अपना राइट रखती हैं, ठीक है। माना जाता है, सामान्यतः तौर पे माना जाता है कि महिलाएं पराया धन है, उनका विवाह कर दिया गया, चली गई, उनको मायके के धन से मतलब नहीं रखना चाहिए, ठीक है। जबकि गवर्नमेंट ने इसकी पॉलिसी बना रखी है कि वो चाहे तो ले सकती हैं वगैरह वगैरह। लेकिन एक सोशल इंपैक्ट अगर देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक लीगल राइट को बैन करता है कि महिलाएं वहां पे अपनी संपत्ति का अधिकार नहीं ले सकती। सोशल इंपैक्ट की बात करें, जुडिशियल सिस्टम इसके सपोर्ट में है, ठीक है। अब ये मैं कह रहा हूं कि जब इसने इस तरह की पॉलिसी, मैं, मैं कब की बात कर रहा हूं, जरा देखिएगा, 1510 से लेकर 1515 के बीच की बात कर रहा हूं। आज से 500 साल पहले एक व्यक्ति इस तरह की पॉलिसी को लॉन्च करता है, आप उसकी इंटेलेक्चुअल क्राइटेरिया का स्टैंडर्ड देख लीजिए।
सती सिस्टम को रिवोक करता है, जो लोग रिलीजियस हैं उनको उनके पॉइंट ऑफ व्यू को कैरी ऑन करता है, जो विमेन हैं उनको क्या कहता है, कहता है भैया आपके पास राइट है कि आप अपनी संपत्ति ले सकते हैं। समझ में आ रही बात ना। उसके बाद उसने क्या किया है, इसके बारे में बताया जाता है कि इससे बहुत सारे हॉस्पिटल्स बनवाए, बहुत सारे इन सराय बनाए जहां पे सभी धर्म के लोग जाके रह सकते थे, सभी धर्म के लोग जाके अपनी सेवा ले सकते थे। तो ये सारी पॉलिसीज कहीं ना कहीं उसको इतना फेमस कर देती है। मैंने क्या कहा कि जब ये मरता है, ठीक है, तो मरने के बाद लोग वहां पे सिर्फ और सिर्फ क्रिश्चियन, मतलब जो वहां पे पोर्टुगीज थे वो नहीं रो रहे थे, जितने भी हिंदू हो मुस्लिम हो वो सभी रो रहे थे। सबको लग रहा था कि उनके घर का कोई व्यक्ति मरा है। और जब उसके टुम्ब, यहां तक कि उसके टुम्ब जो बनवाए गए थे, मकबरा जो बना था, वहां जाके लोग फूल चढ़ाते थे कि ऐसा व्यक्ति फिर से आ जाए, ऐसा व्यक्ति फिर से आ जाए। इसकी पॉलिसी का आप स्टैंडर्ड देख लीजिए। समझ में आ रही है बात ना। आगे बढ़ते हैं। तो इसीलिए मैंने क्या कहा कि अल्बुकर्क की जो नीतियां थी उनके सैनिक के साथ साथ स्थानीय आबादी के बीच बेहद लोकप्रिय हुआ। Albuquerque policies proved immensely popular amongst his soldiers as well as the local population, especially his characteristic strict observation of the justice. मतलब न्याय को एडॉप्ट अपनाने का, न्याय चलाने का जो सबसे बेहतरीन तरीका था वो इतना बेहतरीन था कि लोग उसको पसंद करने लगे। समझ में आ रही है बात ना। देख लीजिए, ये बात मैंने कही थी आपसे। When Albuquerque died in sight of Goa in 1515, even the Hindu natives of Goa mourned his passing alongside the Portuguese. जब 1515 में अल्बुकर्क गोवा के सामने, गोवा के सामने कह रहा हूं, गोवा में मृत्यु हो जाती है, तो पुर्तगालियों के साथ साथ गोवा के हिंदू मूल निवासी भी उसके निधन पर शोक व्यक्त किए। आप समझ सकते हैं कितना पॉपुलर है। जी रुपेश पाठक जी सही बोल रहे हैं, यूसुफ आदिल साहब। चलिए आगे बढ़े हम लोग। दो तीन नाम मैं जानता हूं जो सुने ही नहीं होंगे आप लोग, जिसमें एक नाम ये भी जोड़ लीजिए आप, डुआर्टे पैचेको परेरा, ये 1503 में आता है और उस समय अल्फांसो डी अल्बुकर्क के लीडरशिप में आया था। और ये अल्फांसो डी अल्बुकर्क के लीडरशिप में तीन जहाज आए थे। आप लोग कंफ्यूज तो नहीं हो रहे थे? वास्को डी गामा के लीडरशिप में चार जहाज की मैंने बात की है और अल्फांसो डी अल्बुकर्क के लीडरशिप में तीन जहाज हैं। आप पढ़ने में कंफ्यूज तो नहीं हुए ना? चार जहाज में से तीन जहाज का मैंने नाम बताया था आप लोगों का कि तीन शिप कौन कौन थे, एक शिप अननेम्ड था, ठीक है, तो ये भी कंफ्यूजन में नहीं रहेंगे। इसके साथ आने में तीन जहाज इसके साथ आए हुए थे, ठीक है।
अब आइए, जो डुआर्टे पचेको पेरेरा थे, इनको हर जो भी व्यक्ति वहां से आता था उसको एक मोटो के साथ भेजा जाता था हमेशा, ठीक है। आप देख लीजिए वास्को डी गामा के बाद से जो भी व्यक्ति आया है उसको वहां के कंटेम्प्रेरी किंग ने एक लक्ष्य दिया है कि आपने जाके यही काम करना है, ठीक है जी। तो अगर इसकी मैं बात करूंगा डुआर्टे पचेको पेरेरा की, ठीक है, तो इसका जो काम था वो था कि जमोरिन के हमलों से कोचिन की रक्षा करना, इसका मोटो यही था जी, ठीक है। तो इसका मोटो यही था। हाँ, ये याद। उसके बाद जो व्यक्ति का नाम आता है यह है लापो वाज डी सेम्पाई, ठीक है, ये सिक्स्थ गवर्नर बनकर यहां पर आए थे। लापो वाज डी सेम्पाइयो भारत के छठ राज्य का छठा गवर्नर था, ये सिक्स्थ गवर्नर बनकर यहां पर आया था। अगला नाम ये है, ठीक है। और इनका जो काम था, सबका मोटो है, मैं बार बार कह रहा हूं, इनका जो मोटो था पुर्तगालियों को मैंगलोर के क्षेत्र में कब्जा करने के लिए, कि मंगलोर को जो है ना, मैंगलोर को अपने कंट्रोल में लेना है। इसके बाद आते हैं नीनू दो कुन्हा। कहीं कहीं नीनो लिखता है, कहीं कहीं नूनू लिखता है, जो भी देख लीजिएगा, ये नीनो और नूनो दोनों एक ही हैं जी, तो कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। अब देख लीजिए, जब कहते हैं कि इन, इनका जो लोपो वाज डी सेम्पाइज जो थे, इनका जब टेन्योर एंड होता है तो उस समय जो किंग हुआ करते थे, किंग जॉन थर्ड, यहाँ पे राजा जॉन तृतीय, इनको भेजा गया किसको, नूनो दो कुन्हा को, नीनो दा कुन्हा को भेजा गया, ठीक है। और उनको कहा गया कि जाइए, क्योंकि इनके जो तरीके थे वो फेलियर थे, किनके जो संपाइयो थे इनका तरीका जो था फेलियर था, ठीक है। तो वहां के राजा इनसे नाराज हो जाते हैं और नाराज होके क्या करते हैं, नूनो दो कन्हा को भेजते हैं जाइए, और जाकर कहते हैं कि इसको अरेस्ट करके भेजना है यहां पर। यहां राजा इतना नाराज था कि बोला वहां से अरेस्ट करके उसको भेजना। और यही होता भी है कि देख लीजिएगा, संपाइयों को जंजीरों में भेजने का आदेश दिया गया राजा जॉन के द्वारा कि उनको जाइए, उसका जो सिस्टम है, उसका जो तौर तरीका है वो बहुत गलत है, पोर्टुगीज का नाम खराब हो रहा है, तो आप जाइए और उनको भेज दीजिए कैद करके। तो इसलिए उनको चेन में अरेस्ट करके भेजा गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अच्छा, एक चीज और याद रखिएगा कि ये 1529 में आते हैं और एक साल में ही, विद इन ईयर, एक साल में ही, मतलब 1530 में, 1529 में एंटर करते हैं, देख लीजिए यहाँ देख लीजिए 1529 में एंटर करते हैं कौन, तो नीनू दुकुन्हा एंटर करते हैं। विद इन ईयर मतलब 1530 में इन्होंने क्या किया, कैपिटल शिफ्ट कर दिया।
ये हम लोग फैक्ट में देख रहे थे जी, इन्होंने कैपिटल शिफ्ट कर दिया और कैपिटल शिफ्ट करके कहां लेके चले गए ये, कोचिन से गोवा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये हमेशा से एग्जाम में देखा मिला हुआ है, ठीक है। तो ये क्लियर है कि 1529 से 1530 तक, 1529 में बनते हैं और 1530 में इन्होंने क्या किया, अपने आप को वहां पर, वहां पर शिफ्ट कर दिया। ये 1930 नहीं होके ये 1530, क्लियर है। अब आइए, अब हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, मैनुअल एंटोनियो वास्लो ई सिल्वा। याद है, ये वही व्यक्ति है जिसने गोवा भारत सरकार को देने से इनकार कर दिया था, ठीक है, जिसमें मैंने कहा था कि अटैक किया था, इंडियन गवर्नमेंट आर्मी ने अटैक किया था। तो उस समय कंटेम्प्रेरी जो ये गवर्नर जनरल हुआ करता था उसका नाम था मैनुअल एंटोनियो वास्लो डी सिल्वा, ठीक है। ये 1958 में किसकी जगह पर आया था, तो पाउलो बेनार्ड गुएट से इसकी जगह पर एंटर करता है और ये आता है। मतलब आप तो थोड़ा सा इसमें चले, अब इसका नंबर देख लीजिएगा, ये लास्ट था और इसका नंबर था 128। मतलब टोटल गवर्नर और वाइसराय को मिलकर यहाँ पर कितने आए हैं, 128, 128। भाई टेन्योर भी बहुत लंबा है ना, 1505 से लेकर 1916 वन तक जा रहा है, ठीक है। तो लगभग आपको 4 साल और 57 ईयर्स हो जा रहे हैं, ठीक है। तो उसमें 128 गवर्नर आते हैं। अब थोड़ा सा पोस्ट इंडिपेंडेंस History इससे ऐड कर लेते हैं। मैंने कहा था कि आपके कमीशन के पर्पज से आप यूपीएससी दे, जेपीएससी दे, बीपीएससी दे, किसी में भी जाएंगे तो आपको पोस्ट इंडिपेंडेंस पढ़ना ही होगा। हाँ, एसएससी वगैरह में नहीं पढ़ना होता, वो बात अलग है, लेकिन इसमें आपको पढ़ना होगा, आपको डिटेल करना ही है। तो पोस्ट इंडिपेंडेंस को हम लोग अब जोड़ते हैं तो देखते हैं क्या है इसमें। भारत को आज़ादी मिली तो भारत सरकार लगातार अनुरोध कर रहा था, इसके मतलब रिक्वेस्ट कर रहा था कि भाई आप मुझे गोवा दे दीजिए। ये सारी बातें हो चुकी इसलिए मैं रीड कर दे रहा हूँ, ठीक है ना, ये बातें हुई हैं। जिसके तो पुर्तगालियों ने अपना भारतीय क्षेत्र छोड़ने से इनकार कर दिया, मतलब उनको लगा कि बाबूजी की संपत्ति है उनकी, ठीक है। जब हम आज़ाद हो जाते हैं तो भैया मेरा जगह मुझे छोड़ के चले जाइए, लेकिन अधिकांश पड़ोसी देशों को लगता है कि भारत जो है ना उन, कुछ ना कुछ उनका छूट गया है, ठीक है। मतलब मैं आपको बताऊंगा कि मुझे मतलब ईयर नहीं है, नाइन्टीज़ में नेपाल भी बोल रहा था कि पटना तक मेरा है, तो लालू प्रसाद यादव थे, बोले भाग पूर्वक, <laughs> तो वो शायद वो भाग गया डर के। मतलब सब का सब जो है ना भारत पे अपना दावा ठोकते रहता है कि भैया भारत मेरा है, ठीक है। अब उसके बाद में जब भारत अपना आर्मी व सैन्य कार्रवाई करता है तो फिर इन लोगों को लगता है कि शायद अब गलती हो गया है, अब चल देना चाहिए, ठीक है। तो जब आज़ादी हम लोग को मिल जाती है, ठीक है, आज़ादी मिलने के बाद जब इनसे कहा जाता है कि भारत से गोवा को कि भारत छोड़ दीजिए, तो इनको लगा कि नहीं भैया इतना साल से रह गए हैं तो समझ रहे हैं, तो ये घर मेरा हो गया। मतलब इंक्रोच करके आप रह रहे हैं, अतिक्रमण करके रह रहे हैं, अब सरकार कह रही है कि आप निकल जाइए, मेरा जगह है, तो ऐसी स्थिति में इनको प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है।
इसका रिजल्टेंट क्या हुआ कि on July 24 1954 the United Front of Goas, that is very important again, यही वो थी जिसको फॉर्म किया गया था, ठीक है, to control on the over region of Dadar on August second 94 territories of Nagar Haveli, ये सब कंट्रोल हो रहा है, भारत करते करते जा रहा है, ठीक है। और ये were taken by the Azad Gomantak Dal when the Portuguese used, क्योंकि ये सब क्यों नाम ले रहा हूं, ये सब पोर्टुगीज के अंदर हुआ करते थे ना, तो यहां पर देख लीजिए कि जुलाई 24 1954 को पहले दादर, दादरा या दो दादर जब भी पड़े, ठीक है, उसके बाद सेकेंड अगस्त 1954 को चले जाते हैं तो नगर हवेली, ठीक है, यहां पर देख लीजिए the United Front of Goans, वो तो हो गया सेकेंड अगस्त को, नगर हवेली की बात हो गई है, आज़ाद, हाँ ये नगर हवेली के लिए याद रखिएगा, गोमैंटक जिसको इंग्लिश में था वो याद रखना है। अब <clears throat> होता क्या है कि जब ये इंडियन गवर्नमेंट दादर पे, नगर हवेली पे अपना कंट्रोल कर लेती है, तब उनको लगा कि आज़ाद देश में वो हम लोग पे अटैक करना शुरू कर देते हैं, इंडियन गवर्नमेंट पे। मतलब उनको लगा कि अब वायलेंस का जवाब वायलेंस से देना चाहिए, ये नहीं कि चुपचाप निकल जाना चाहिए कि भैया इनका देश हो चुका, आज़ाद हो चुका है, नहीं निकल रहे हैं। अब सोच रहे हैं कि दादर नगर हवेली तो ये ले चुके हैं, अब गोवा की बारी है, तो इन्होंने इस पर रिप्लाई करना शुरू कर दिया, ठीक है। 1951 to 61 the Indian government took several step to drive the Portuguese out. मतलब 55 से 61 तक भारत सरकार ने पुर्तगालियों को बाहर निकालने के लिए कई कदम उठाए। जब सभी तरीके परिणाम देने में विफल रहे तो भारतीय सेना ने दिसंबर 1961 में गोवा और दमन सभी पे जाके अटैक कर दिया और फिर से उनको बताया कि भारत की आर्मी कितनी पावरफुल है। और वहां से वो जो लास्ट बचे थे भाई साहब, अपना जान बचा के निकले हैं वहां से। वो पुर्तगालियों की संख्या भारतीय सशस्त्र बल से अधिक थी। 19 दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ पुर्तगाली भारत के गवर्नर को समर्पण का दस्तावेज पर हस्ताक्षर करते हैं। मतलब governor Portuguese India was forced to sign the instrument of the surrender which ended the Portuguese rule in India, जिससे भारत में पोर्टुगीज रूल एंड हो जाता है। क्लियर है? पोर्टुगीज इंपैक्ट के बारे में पहले ही बात कर चुका हूं मैं, रीड करता हूं। Initiation of the European era, European era का इनिशिएशन हो जाता है, ठीक है। दूसरी तरफ आते हैं आप मिलिट्री इनोवेशंस, उसके बाद इमरजेंस ऑफ नोवेल पावर, ये सारी चीज़ें देख लिए। Culture in India, culture India में जाएंगे तो भारत मिशनरी चर्च, चित्रकला, नक्काशी, missionaries and the churches served as the instructors and the patrons of the visual arts, ये सब चीज़ इंक्लूड है जो कि इंपैक्ट में है। ये खत्म ही हो रहा है। फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस 1556 में आता है, ठीक है, जो कि ओल्ड गोवा में स्टैब्लिश किया गया था।
ठीक है, कार्टेज सिस्टम के बारे में बता चुका हूं कि उन लोगों ने क्या किया था ना कि एक तरह का लाइसेंस था, जो जहाज यहाँ से बिजनेस करने के पर्पज से बाहर जाएगा उसको लाइसेंस लेना होगा। तो लाइसेंस सिस्टम एक इंट्रोड्यूस करने वाला जो था नेवल में, ये भी यही थे। और उसमें देखा जाता था, उसके अपने साथ क्या करते थे कि कुछ आर्मी अपने सोल्जर्स ये तो पोर्टुगीज भेजा करते थे और देखते थे कि जो सामान अलाउ है वही लेके जाते थे कि नहीं, जैसे कि स्पाइसेस और बारूद, ये अलाउ नहीं था, उनको लेके जाना नहीं था। क्लियर है? अच्छा, एक चीज ये भी देख लीजिएगा, Publish Goa the Indian medical plants in 1563, Goa में पब्लिश होने वाला पहला वैज्ञानिक वर्क जो था उसका नाम यही था। भारत में डिक्लाइन होने के कारण मैं बात कर चुका हूं आप लोगों से, सिर्फ रीड कर देता हूं मैं। इंटॉलरेंस रिलीजियस पॉलिसी जो स्टार्टिंग में एडॉप्ट किया गया था, बाद में और खराब होने लगा था, वो यहाँ पे देख लीजिएगा। They engage in the dishonest practice and earned reputation as sea pirates, मतलब बेईमानी के व्यापार प्रथाओं को शुरू किए थे, जिससे कि उनको समुद्री डाकू के रूप में अर्जित कर लिए थे नाम। वो लोग समझते थे वो समुद्री डाकू हैं, इसलिए बहुत सारे इतिहास कह भी देते हैं कि वास्को डी गामा एक समुद्री डाकू थे। फेम ऐसा हुए थे, वास्तव में थे नहीं वो। छोटे छोटे राज्य और मुगल उनके विरुद्ध हो गए थे। पश्चिम में ब्राजील की खोज जैसे अंतर्राष्ट्रीय कारणों ने उनका ध्यान भटका दिया, वो लोग अब भारत से ज़्यादा ब्राजील की तरफ ध्यान देने लगे थे। उसके बाद भारत में प्रवेश करने वाले अन्य यूरोपियन शक्ति और ब्रिटिश गवर्नमेंट वगैरह की भी तो एंट्री हो गई थी और वो बहुत पावरफुल हो गए थे, ठीक है। और इस तरह से इति श्री रेवा खंडे पुर्तगाल समाप्त, ठीक है। तो पुर्तगाल से रिलेटेड जितनी बातें थी वो सारी चीज़ इसमें है, आप लोग इसको एक दो बार देख लीजिए, पढ़ लीजिए, PDF अवेल करा दिया जाएगा और भी अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। चलिए, उम्मीद कर रहा हूँ कि और सभी लोग को समझ में आया होगा। तो जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।